हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल एग्ज़ाम अचीवमेंट पे। मैं करुणा आज इस वीडियो में आपके लिए लेकर आई हूँ षडंग पर आधारित वे सभी प्रश्न जो इससे पहले परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, यानी कि षडंग पर लगभग किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उन सभी का ब्यौरा लेकर। दोस्तों, इस तरह से मैं हर टॉपिक पर वीडियोस लेकर आऊँगी। आशा करती हूँ हमारा साथ बना रहेगा। जल्दी ही केवीएस, आरपीएससी और डीएसएसबी तीनों डिपार्टमेंट वैकेंसीज निकालने वाले हैं, जिसके अंदर चित्रकला के लिए काफ़ी पद इन्होंने दिए हुए हैं। तैयारी को बनाए रखें, मेरे साथ बने रहें और अपने डाउट्स पूछते रहें। शुरू करते हैं पहले प्रश्न के साथ। कामसूत्र की उस टीका के जिसमें षडंग का वर्णन है, टीकाकार कौन थे? यशोधर पंडित, यशराज पंडित, पंडित दीनानाथ या पंडित जयनाथ? तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन ए यशोधर पंडित। और दोस्तों ये पूछा गया था आपसे टीजीटी परीक्षा 2000 में, इसके बारे में डिटेलिंग की हुई है। ईसा पूर्व पहली शताब्दी के लगभग षडंग चित्रकला छह अंगों वाली कला का विकास हुआ था। यशोधर पंडित ने जयमंगला नाम से टीका करी थी। कामसूत्र के प्रथम अधिकरण के तीसरे अध्याय की टीका करते हुए पंडित यशोधर ने आलेख यानी कि चित्रकला के छह अंग बताए थे। इससे दोस्तों आपको पता चलता है कि यशोधर पंडित ने जो टीका करी थी उसका नाम जयमंगला है और षडंग यानी कि चित्रकला के छह अंग हैं और आलेख यानी कि चित्रकला को आलेख के नाम से संबोधित किया गया है कामसूत्र और जयमंगला में। और वो छह अंग हैं रूप भेद, प्रमाणानि भावलावण्ययोजनम, सादृश्यम, वर्णिकाभंग इति चित्र षडंगकम्। यहाँ पर इसकी डिटेलिंग भी की गई है। रूप भेद यानी कि रूप के अंदर अंतर करना, यानी कि अगर आपके पास एक चौकोर डब्बा चित्र में बना है तो आप अंतर कर सकें कि वो डब्बा पत्थर का है या वो डब्बा या फिर वो पनीर का टुकड़ा है या फिर वो मतलब कागज़ से गत्ते से निर्मित है। इस चीज़ को हम रूप भेद कहेंगे। और प्रमाण है सही नाप और संरचना की जानकारी। भाव से मतलब है भावना, लावण्य योजना से मन, मतलब है सुंदरता, सादृश्य से मतलब है इसके या उसके जैसा, जैसे चंदा सा मुख, और वर्णिका भंग यानी कि तुलिका, वर्णिका मतलब रंग भेद, अलग अलग रंग।
सेकेंड क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारतीय चित्रकला के षडंगों को सही क्रम में पहचानिए। तो आप तभी पहचान सकते हैं जब आपको रूप भेद, प्रमाणानि भावलावण्ययोजनम, सादृश्यम, वर्णिकाभंग इति चित्र षडंगकम, अगर ये षडंग आपको याद होगा। और ये पूछा गया है टीजीटी परीक्षा दो हज़ार सोलह तेरह में। आ, इसके अंदर रूप भेद प्रमाण भावलावण्य योजना पहला ऑप्शन सही है क्योंकि सभी क्रम से हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, षडंग का पहला अंग कौन सा है? ये टीजीटी परीक्षा 2005 में पूछा जा चुका है और इसके अंदर ऑप्शन है प्रमाण, सादृश्य, रूप भेद और भाव। तो पहला यानी कि रूप भेद सही है। क्वेश्चन नंबर फोर है, षडंग किस से संबंधित है? तो चित्रकला से, मूर्तिकला से या फिर वस्त्र से या स्थापत्य से। ये टीजीटी परीक्षा 2003 में पूछा जा चुका है, तो बिल्कुल क्लियर, ये हमारा चित्रकला से संबंधित है। Sorry, option A. Question number fifth है, भारतीय षडंग यानी कि छह अंग के रचयिता कौन है? रामचंद्र शुक्ल, यशोधर पंडित, कालिदास या भरत? तो आपको पता ही है यशोधर पंडित। क्वेश्चन नंबर सिक्स, दोस्तों ये जो क्वेश्चन ऊपर गया है ये पीजीटी परीक्षा 2004 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय चित्रकला के षडंग में अनुपात को किस शब्द से परिभाषित किया गया है? प्रमाण, सोचने की जरूरत नहीं। सादृश्य, लावण्य योजना, वर्णिका भंग या फिर डी प्रमाण। तो हम जाएंगे प्रमाण के साथ क्योंकि हमने पूरी डिटेल ऊपर पढ़ लिया है। षडंग सिद्धांत किस ग्रंथ में है? तो इसमें भी सोचने की बात नहीं है, ऑप्शन डी जयमंगला से लिया गया है और यशोधर पंडित ने दिया है और छह अंग हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, दोस्तों देखो ये क्वेश्चन भी 2003 टीजीटी परीक्षा में पूछा गया है और अब जो क्वेश्चन है वो पीजीटी परीक्षा 2003 में पूछा गया है। भारतीय चित्रकला के छह अंगों का विस्तृत विवरण किस ग्रंथ में मिलता है? तो ऑप्शन ए यशोधर कृत जयमंगला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वात्सायन रचित कामसूत्र की, कामसूत्र की व्याख्या या टीका में कला के षडंग का उल्लेख किसने किया? ये है ऑप्शन सी यशोधर। ये टीजीटी परीक्षा 2001 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय चित्र षडंग के सूत्रधार कौन है? तो अब तक तो मुझे लगता है आपको षडंग पे लगभग सभी क्वेश्चन आ गए होंगे। क्वेश्चन इसका भी ऑप्शन है ए पंडित यशोधरन और ये टीजीटी परीक्षा 2005 में पूछा गया है। नेक्स्ट, भारतीय चित्रकला षडंग के लेखक कौन है? यशोधर पंडित सी। ये टीजीटी परीक्षा 2005 में पूछा गया है। भारतीय चित्रकला के छह अंगों की व्याख्या किस प्रसिद्ध ग्रंथ में है? तो जयमंगला ऑप्शन डी, ये टीजीटी परीक्षा 2009 में पूछा गया है।
क्वेश्चन नंबर तेरह, वर्ण रंग के लिए भारतीय चित्रकला के षडंग में किस शब्दावली का प्रयोग किया गया है? देखिए मैंने बताया था वर्ण के लिए हमने यूज़ किया था वर्णिकाभंग, ये है ऑप्शन सी, और ये टीजीटी परीक्षा 2005 में पूछा गया है। इसके लिए यहाँ पे राइटर ने कुछ लिखा है, तो पृथ्वी के सारे रूप हमें रंग और रेखा मिलाकर ही दिखते हैं, जिसका वर्णन षडंग के वर्णिकाभंग अंग में किया गया है। अतः वर्ण के लिए भारतीय चित्रकला के षडंग में वर्णिकाभंग शब्द को प्रयोग में लिया गया है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारतीय शिल्प षडंग पुस्तक के लेखक, तो वो हैं अवनींद्रनाथ टैगोर। इस क्वेश्चन को याद कर लीजिए दोस्तों, ये टीजीटी परीक्षा 2010 में पूछा गया है। यशोधर पंडित ने जो जयमंगला में षडंग सिद्धांत दिया, जिसमें चित्रकला के छह विभिन्न अंग बताए गए, उसके बाद अवनींद्रनाथ टैगोर ने भारतीय शिल्प षडंग के नाम से एक पुस्तक लिखी थी। डिटेलिंग नीचे है। तो भारतीय चित्रकला के पुनर्जागरण काल के संस्थापक देख लीजिए दोस्तों, एक क्वेश्चन और नया याद करो कि भारतीय चित्रकला के पुनर्जागरण काल के संस्थापक थे अवनींद्रनाथ टैगोर, जिन्होंने भारतीय चित्रकला के उत्थान में महत्वपूर्ण योगदान दिया। इन्होंने Indian Society of Oriental Art में षडंग या the six limb of painting शीर्षक से वर्ष 1921 में प्रकाशित कराया था, जिसमें इन्होंने यशोधर पंडित के चित्र षडंग की दोबारा से व्याख्या की थी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आ जाते हैं। यशोधर के चित्र षडंग की पूर्ण व्याख्या किस कलाकार ने की? तो अभी हमने पढ़ा है ऑप्शन सी अवनींद्रनाथ ठाकुर, जिनको टैगोर भी बोलते हैं, और ये पीजीटी परीक्षा 2010 में पूछा गया है। कला क्या है? ऑप्शन ए प्रकृति का चित्रण, ऑप्शन बी भावों का चित्रण, ऑप्शन सी प्राणियों का चित्रण, ऑप्शन डी कलाकार की अनुभूति से परिपूर्ण चित्र। तो हम जाएंगे ऑप्शन डी के साथ, कलाकार की अनुभूति से परिपूर्ण चित्र। कुछ लिखा हुआ है नीचे, उसे देख लेते हैं। भारतीय परंपरा के अनुसार कला उन सारी क्रियाओं को कहते हैं जिनमें कौशल अपेक्षित है, जैसे कि बढ़ई, कुम्हार अगर किसी चीज़ का निर्माण करता है तो वो भी कौशल और कला की दृष्टि से महत्वपूर्ण है और इसका ही एक अंग माना जाएगा। कला एक प्रकार का कृत्रिम निर्माण है जिसमें शारीरिक और मानसिक कौशलों का प्रयोग होता है। एक कलाकार अपने जीवन की अनुभूति से चित्रण करता है।
दोस्तों इसी क्वेश्चन के साथ नीचे भी कुछ डिटेल दे रखी है। कला शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग भरत मुनि ने अपने नाट्य शास्त्र में किया था। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी याद कर लें आप। प्लेटो ने कला की दृष्टि से एक अपनी डेफिनेशन दी थी, कला सत्य की अनुकृति की अनुकृति है, ऐसा प्लेटो कहते थे। और रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा है कला में मनुष्य अपने भावों की अभिव्यक्ति करता है। कला जीवन को सत्यम शिवम सुंदरम में समन्वित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारतीय चिंतन के अनुसार कला का प्रमुख लक्ष्य है। ये टीजीटी परीक्षा 1999 में पूछा गया प्रश्न है और ऑप्शन है हृदय स्पर्धी आनंद प्रदान करती है, आंखों को सुंदर लगती है, इंद्रियों को संतुष्ट करती है, जनजीवन की समस्याओं को प्रस्तुत करती है। तो इनमें से जो ऑप्शन हमें सबसे ज़्यादा हमको सेटिस्फाइड करेगा हम उस पर जाएंगे, तो वो है ऑप्शन ए, हृदय स्पर्धी आनंद प्रदान करती है। भारतीय चिंतन के अनुसार कला का मुख्य लक्ष्य आनंद प्रदान करना है। यह क्षण भंगुर इंद्रिय मनोरंजन नहीं बल्कि हृदय स्पर्शी आनंद है जो निरंतर बना रहता है। क्वेश्चन नंबर 18, एक सफल शैक्षिक पाठ्यक्रम में किसका महत्व है? ये टीजीटी परीक्षा 2003 में पूछा गया है। इसका आंसर है ए, कला। एक सफल शैक्षिक पाठ्यक्रम में कला का महत्वपूर्ण स्थान है। इसमें मानव मन में संवेदनाएं उभारने, प्रवृत्तियों को ढालने, चिंतन को मोड़ने तथा अभिरुचि को दिशा देने की अद्भुत क्षमता होती है। क्वेश्चन नंबर 19, विष्णु धर्मोत्तर पुराण में चित्रसूत्र के कितने रसों अथवा प्रधान वृत्तियों की चर्चा है? ये पीजीटी परीक्षा 2003 में पूछा गया प्रश्न है और इसका आंसर है 9 रसों की व्याख्या की गई है। तो अब वो नौ रस कौन से हैं उनको देख लेते हैं। विष्णु धर्मोत्तर पुराण के चित्र सूत्र में नौ रस की रचना मिलती है, जिसमें चित्र के लिए श्रृंगार, हार्ष, वीर, करुण, रौद्र, भयानक, विभत्स, अद्भुत तथा शांत रसों का वर्णन किया गया है। देखिए, सबसे पहले भरत मुनि ने आठ रस प्रतिपादित किए थे और भरत मुनि के बाद नौवां रस अभिनव गुप्त ने प्रतिपादित किया था, जो था शांत रस। क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ चलते हैं। चित्र में कितने रस दिखाई देते हैं? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ए, नौ रस होते हैं हमारे, और ये टीजीटी परीक्षा 2003 में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 21 है, विष्णु धर्मोत्तर पुराण में कितने कला रूपों की चर्चा की गई है? आंसर है बत्तीस, चौंसठ, अड़तालीस और बहत्तर। तो कोई भी ऑप्शन इनमें से सही नहीं है। व्याख्या देख लेते हैं।
किसकी बात की गई है? कला रूप की। तो विष्णु धर्मोत्तर पुराण के एक अध्याय चित्रसूत्र चित्रकला पर आधारित है, जिसमें बताया गया है कि चित्रकला के छह अंग हैं। इसमें आकृति की विभिन्नता, अनुपात, भाव, चमक, रंगों का प्रभाव शामिल किया गया है। अतः इसमें केवल छह अंगों की चर्चा की गई है। वात्सायन के कामसूत्र में चौंसठ कलाओं के अंतर्गत चित्रकला का उल्लेख किया गया है और यह भी कहा गया है कि कला वैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है फ्रेंड्स, विष्णु धर्मोत्तर पुराण किसने लिखा है? तो ये पीजीटी परीक्षा 2009 का क्वेश्चन है और इसका आंसर है विष्णु धर्मोत्तर पुराण के लेखक थे मार्कंडेय मुनि। भारतीय संस्कृति में नृत्य को परम चित्र कहा गया है और ये बात बिल्कुल सही है। मार्कंडेय मुनि ने विष्णु धर्मोत्तर पुराण के चित्र सूत्र के प्रारंभ में ही चित्र विद्या के सूक्ष्म स्वरूप की ओर इंगित करते हुए लिखा है, बिना तो नृत्य शास्त्रेण चित्रसूत्र सुदुर्विमम, अर्थात नृत्य शास्त्र के ज्ञान के बिना चित्रसूत्र समझना दुष्कर है। महाकवि कालिदास ने भी नृत्य कला को सर्वश्रेष्ठ माना है। भारत में नृत्य व संगीत दोनों की उत्पत्ति शिव और पार्वती से मानी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ट्वेंटी सेवन, कला नाम प्रवरम चित्रम धर्मकार्मार्थ मोक्षदम किस पुस्तक से उद्यत है? Option A Kavyadarsha, option B Natyashastra, option C Chitrasutra और ऑप्शन डी शिवसूत्र विस्मरणी। तो दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन सी चित्रसूत्र। विष्णु धर्मोत्तर पुराण के तीसरे अध्याय चित्रसूत्र में ये चीज़ हमें देखने मिलती है और ये 2005 टीजीटी परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। चित्रकला के महत्व को प्रतिपादित करते हुए चित्रसूत्र में चित्र सूत्रकार का कथन है, कलानाम प्रवरम चित्रम धर्म कामार्थ मोक्षदम मंगल्यम प्रथम चित्रग्रहे यत प्रतिष्ठितम। मतलब कि चित्र प्रदान करता है धर्म को, काम को, मोक्ष को, मंगल को, है ना, यही कुछ इसके अंदर बताया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, चित्र लक्षण के रचयिता कौन थे? तो श्यामलानंद, गोपाल दास, राजा भयजीत और शंकराचार्य। ये क्वेश्चन नया है दोस्तों और ये पीजीटी परीक्षा 2010 में पूछा गया। इसका आंसर है राजा भयजीत, जिसको नग्नजीत के नाम से भी जाना जाता था। इसका बारे में पढ़ लेते हैं। चित्र लक्षण के रचयिता राजा भयजीत को माना जाता है। पौराणिक रूप से एक कथा में वर्णन मिलता है जिसमें राजा भयजीत के पुत्र की असमय मृत्यु हो जाने के पश्चात राजा ने पुत्र के जीवित होने के लिए तपस्या किया, जिससे प्रश्न होकर ब्रह्मा ने मत्र मृत पुत्र का चित्र अंकित करने को कहा। राजा ने पुत्र का चित्र बनाया। ब्रह्मा जी ने राजा के पुत्र को जीवन दान दे दिया और राजा से प्रसन्न होकर बोले, तुमने नग्न प्रेतों पर विजय प्राप्त कर लिया है, अतः आज से तुम्हारा नाम नग्नजीत हुआ और तुम्हारी यह रचना सृष्टि का पहला चित्र मानी जाएगी।
दोस्तों, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, पौराणिक रूप से चित्रकला की उत्पत्ति से संबंधित कथा का वर्णन किसमें मिलता है? चित्रसूत्र में, चित्रलक्षण में, कामसूत्र में या रामायण में? तो अभी हमने क्या पढ़ा है? पहला चित्र नग्नजीत ने बनाया, चित्रलक्षण नामक ग्रंथ में उसका विवरण मिलता है और नग्नजीत को राजा बहजीत के नाम से जाना जाता है। ये पीजीटी परीक्षा 2010 में पूछा गया प्रश्न है। फ्रेंड्स, आशा करती हूँ मेरा ये संकलन आपको अच्छा लगा होगा। इसी के साथ फ्रेंड्स, अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें और इसी तरह की और वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। उम्मीद रहेगी कि आप मेरे साथ मेरी इन वीडियो में बने रहेंगे और मेरा उत्साहवर्धन करते रहेंगे। धन्यवाद दोस्तों।